हेलो एवरीवन, मैं हूँ Pratibha, Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हरछठ पूजा, यानी कि हल षष्ठी पूजा में जो सात तरह का अनाज लगता है भुना हुआ, उसे आप घर पर कैसे भून के तैयार कर सकते हैं और बहुत ही कम टाइम लगता है, जल्दी से भून के तैयार हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू कर हलषष्ठी की पूजा के लिए मैंने यहाँ पर सात तरह का अनाज लिया हुआ है। थोड़े से हमने ये गेहूँ लिए हैं, थोड़ा से हमने ये अरहर है, थोड़े से लिए हैं मकई के दाने, चने, ये छोटे वाले चने हैं, इसमें जो बड़े वाले आते हैं आप वो भी ले सकते हैं। आपके पास जो अनाज है सात तरीके के आप वो ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़ी सी मूंग ली हुई है, थोड़ी सी मसूर ली हुई है, आधा कटोरी के जितने ये मटर हैं। तो आपके पास अगर इनमें से कुछ नहीं है तो आप धान ले सकते हैं, ज्वार ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। यहाँ पर एक कढ़ाई में हमने रेत डाली हुई है, जो बालू होती है वही ली हुई है मैंने। अभी ये हल्की सी गीली है, आप देख सकते हैं। तो हम क्या करेंगे कि इसे कढ़ाई में अच्छे से गर्म करेंगे ताकि इसका जो पानी है वो भी ड्राई हो जाए और जो रेत है वो अच्छे से गर्म हो जानी चाहिए। जब रेत गर्म हो जाएगी हम इसमें पहले थोड़े से दाने डाल के देखेंगे। तो मैंने इसमें थोड़े से चने के दाने डाल के देखे हैं। तो क्योंकि पहली बार में हमें ज़्यादा दाने नहीं डालने हैं, इससे क्या होता है कि शुरुआत में टेम्परेचर कम होता है और हमें समझ नहीं आता है। तो पहले हम थोड़े से दाने डाल करके भून के देखेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं जो चने हैं हमारे अच्छे से फूट गए हैं। तो इन्हें हम इस तरह से छलनी में निकाल लेंगे। आप चाहें तो कोई बड़ी सी छलनी हो उसमें एकदम से डायरेक्ट डाल के निकाल सकते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं चने अच्छे से भुन गए हैं। अब जब हम भुनेंगे तो चने थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में डालेंगे। अब मैंने एक मुट्ठी के जितना डाला हुआ है चने, और इस तरह से हमें इसे कंटिन्यू हिलाना है। फ्लेम को हाई टू मीडियम के बीच में रखना है। ये देखिए, तेज़ आंच में ही इन्हें भूनिए तभी ये अच्छे से फूटते हैं। कुछ ही सेकंड बाद आप देखेंगे कि ये जो दाने हैं वो फूटना स्टार्ट हो जाते हैं और ये जलने ना पाएँ। जैसे ही सारे दाने अच्छे से फूट जाएँ आप तुरंत ही इसे इस तरह से छलनी में निकाल लीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं दाने हमारे कितने अच्छे से फूट गए हैं। अब यहाँ पर हम इसमें मकई के दाने डाले हुए हैं मैंने। ये देखिए, इसे भी हम सेम उसी तरीके से हाई फ्लेम में कंटिन्यू चलाते हुए भूनेंगे। इस तरह से लगातार इसे चलाते रहना है। आप देख सकते हैं दाने कितने अच्छे से फूट रहे हैं मकई के, बिल्कुल अच्छे से कॉर्न जो है अच्छे से फूल रहे हैं। तो अगर ये इस तरह से बहुत ज़्यादा उछलते हैं तो आप थोड़ा देर के लिए एक प्लेट से इसे कवर कर दीजिए ताकि ये उछले नहीं। ये देखिए, ये अच्छे से भुन के तैयार हैं। तो इस तरह की आप छलनी में डाल करके एकदम से यानी कि एक साथ ही निकाल सकते हैं। तो ये थोड़ा सा और जल्दी हो जाता है। ये देखिए, डाल करके ऐसे छान लीजिए, जो रेत होगी वो थाली में नीचे आ जाएगी और ये एकदम से बढ़िया जो मक्के के दाने के जो हमने फूला तैयार किए हुए हैं वो निकल आएंगे। मैंने उन्हें निकाल लिया हुआ है। वापस उसी रेत को हम कढ़ाई में डालेंगे, रेत को गर्म करेंगे। इसके बाद हम इसमें दूसरा अनाज डालेंगे। मैंने यहाँ पर मटर डाला हुआ है। मटर भी बहुत अच्छे से फूटता है। ये देखिए इस तरह से मीडियम टू हाई फ्लेम के बीच में हमें इसे लगातार चलाते रहना है, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, ताकि ये जो हमारे दाने हैं सभी दाने इवनली अच्छे से पक सकें। ये देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से भुन गए हैं दाने। अब हम इसमें मूंग डाल देंगे। अब हमने इसमें मूंग डाल दी हुई है। मूंग जब हम डालेंगे तो फ्लेम को लो रखेंगे, ज़्यादा तेज़ नहीं करेंगे क्योंकि ये बहुत जल्दी जल जाती है। अरहर की दाल डाली हुई है मैंने, आप देख सकते हैं ये भी बहुत अच्छे से फूटती है। बस जो मूंग है वो ही थोड़ी सी कम फूटती है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारी अरहर की अरहर भी अच्छे से फूट चुकी है। निकाल लिया हुआ है मैंने। यहाँ पर गेहूँ डाल देंगे। गेहूँ भी बहुत अच्छे से फूटता है। इस तरह से मीडियम टू हाई फ्लेम के बीच में कंटिन्यू चलाते हुए इसे कुछ ही सेकेंड में ही अच्छे से भुन जाते हैं। एक मिनट का भी टाइम नहीं लगेगा आपको। तो बस फटाफट ये भुनते चले जाते हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से भुन के तैयार हुए हैं। अब मैंने इसमें मसूर डाली हुई है। इसी तरीके से आप कोई भी अनाज भूनना चाहें तो भून सकते हैं। ये देखिए, अगर आपके पास रेत नहीं है तो इनकेस अगर आपके पास रेत नहीं है तो आप इसे डायरेक्ट कढ़ाई में डाल के भून सकते हैं। तो इतने अच्छे से फूलेगा नहीं, बट पूजा के लिए आपके लिए भुन जाएंगे। ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे सारे अनाज भुन के तैयार हैं हल षष्ठी पूजा के लिए। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।